हेलो, राम राम दोस्तों। तो आज हम बात करेंगे तुलसी विवाह का शुभ मुहूर्त, तुलसी विवाह कैसे करें, तुलसी विवाह में लगने वाली सामग्री और पूजा की सरल विधि। हिंदू धर्म में कार्तिक माह की एकादशी तिथि को देव उठनी एकादशी माना जाता है। इस दिन तुलसी और शालिग्राम जी का विवाह कराया जाता है। वहीं कुछ लोग कार्तिक माह शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि को तुलसी विवाह करते हैं। इसलिए साल 2023 में 23 नवंबर और 24 नवंबर को दो दिन तक तुलसी विवाह का आयोजन होगा। हिंदू धर्म में तुलसी विवाह का बड़ा महत्व है। मान्यता है ऐसा करने से कन्यादान के समान पुण्य मिलता है और घर में सुख समृद्धि और खुशहाली आती है। देवउठनी एकादशी के दिन तुलसी विवाह का शुभ समय शाम को छः बजकर पचास मिनट पर शुरू होगा और आठ बजकर नौ मिनट पर समाप्त होगा। यहीं ज़्यादातर लोग कार्तिक माह की द्वादशी तिथि को तुलसी विवाह करते हैं। इस साल कार्तिक माह शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि की शुरुआत 23 नवंबर को रात नौ बज के एक मिनट से होगी और 24 नवंबर को शाम सात बजकर छः मिनट पर समाप्त होगी। इस दिन शाम पाँच बजकर पच्चीस मिनट से शाम छः बजकर चार मिनट प्रदोष काल का शुभ मुहूर्त बन रहा है। तुलसी विवाह में आपको क्या-क्या सामग्री लगेगी वो कुछ इस प्रकार है। हल्दी की गांठ, शालिग्राम, गणेश जी की प्रतिमा, श्रृंगार सामग्री, विष्णु जी की प्रतिमा, पताशे, फल, फूल, धूप, दीप, हल्दी, हवन सामग्री, गन्ना, लाल चुनरी, अक्षत, रोली, कुमकुम, तिल, घी, आंवला, मिठाई, तुलसी का पौधा समेत पूजा की सभी सामग्री आप एकत्रित कर लें। अब मैं आपको बताती हूँ तुलसी विवाह की सरल विधि। तुलसी विवाह के दिन सुबह जल्दी उठें, स्नान आदि करने के बाद साफ कपड़े पहनें, तुलसी के पौधे पर जल चढ़ाएं। जो लोग तुलसी विवाह में कन्यादान करते हैं उन्हें व्रत रखना चाहिए। तुलसी विवाह प्रदोष काल में किया जाता है। शाम को साफ कपड़े पहनकर पूजा में शामिल हों। एक छोटी चौकी पर तुलसी जी का पौधा रखें, गमले पर गन्ने का मंडप बनाएं। इसके बाद दूसरी चौकी पर शालिग्राम जी को स्थापित करें। चौकी के पास कलश रखें, कलश पर स्वास्तिक बनाएं और संभव हो तो तुलसी के गमले के पास रंगोली जरूर बनाएं। इसके बाद तुलसी के पौधे के सामने घी का दीपक जलाएं। तुलसी और शालिग्राम भगवान पर फूलों से गंगाजल छिड़कें।
तुलसी माता को रोली और शालिग्राम जी को चंदन का तिलक लगाएं। अब तुलसी के पौधे पर लाल चुनरी चढ़ाएं और उन्हें श्रृंगार सामग्री अर्पित करें। शालिग्राम भगवान को पंचामृत से स्नान कराएं और उन्हें पीले वस्त्र अर्पित करें। तुलसी और शालिग्राम जी को हल्दी लगाएं। शालिग्राम जी को हाथ से लेकर तुलसी के पौधे की सात बार परिक्रमा करें। मान्यता है कि शालिग्राम जी की चौकी को किसी पुरुष को ही उठाना चाहिए। तुलसी विवाह की सभी रस्में को बड़े विधि विधान से निभाना चाहिए। इसके बाद तुलसी माता और शालिग्राम जी की आरती उतारें। विवाह संपन्न होने के बाद उन्हें भोग लगाएं और लोगों में भी प्रसाद बांटें। इस तरह आप भी तुलसी विवाह कीजिए और घर में खुशहाली लेके आइए। धन्यवाद।